Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे MPPEB Madhya Pradesh Professional Examination Board की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, जो कि फ्रेंड्स यहां पर इनवाइट की गई है आपके पुलिस कांस्टेबल रिक्रूटमेंट टेस्ट 2020 के लिए। तो फ्रेंड्स अगर आप इस वैकेंसी की एलिजिबिलिटी चेक करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं jobrasta डॉट कॉम के लिंक पर, वहां पर आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी मिल जाएंगी। वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं इकतीस बारह दो हज़ार बीस से। तो फ्रेंड्स आपके जो ये फॉर्म है ये इकतीस बारह दो हज़ार बीस को एक्टिवेट होंगे। चौदह जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स जो ऑनलाइन फॉर्म है उनमें फ्रेंड्स अगर आप एडिट करना चाहेंगे तो इसके लिए उन्नीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं इसके एग्जामिनेशन फीस के लिए। तो जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर फ्रेंड्स जो फीस रहेगी दो प्रश्न पत्र के लिए सात सौ रुपये और यहाँ पर सौ रुपये आपको विभागीय शुल्क देना होगा, मतलब आठ सौ रुपये फीस आपको देनी होगी। एक प्रश्न पत्र के लिए छः सौ रुपये फीस रहेगी। एससी एसटी कैंडिडेट या ओबीसी या पीएच कैंडिडेट के लिए जो कि मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं उनके लिए फ्रेंड्स दो प्रश्न पत्र के लिए चार सौ रुपये और एक प्रश्न पत्र के लिए तीन सौ रुपये फीस आपको यहाँ पर देनी होगी। अगर आप यहाँ पर एमपी ऑनलाइन का पोर्टल शुल्क अगर यूज़ करेंगे तो साठ रुपये यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा देने होते हैं इस पोस्ट को भरने के लिए। अगर आप सिटीजन यूजर के माध्यम से फॉर्म फिल करवाएंगे तो बीस रुपये आपको यहाँ पर देने होंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताया गया है आपका एग्जाम डेट। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका एग्जाम है उसमें फ्रेंड्स आपका एग्जाम फ्रेंड्स 6 सितंबर 2021 को होने वाला है। सात से आठ बजे का टाइमिंग आपको रिपोर्टिंग टाइम रहेगा और यहाँ पर जो उत्तर अंकित करने का समय है वो नौ से ग्यारह बजे तक आपका रहने वाला है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर आधार कार्ड का आधार पंजीकरण आपका होना ज़रूरी है अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। मतलब मध्य प्रदेश के जो आपके एग्जाम होते हैं जो MPPEB करवाती है, इसमें रजिस्ट्रेशन जो आपका होता है वो आधार कार्ड के थ्रू होता है। आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होना ज़रूरी है कि उस पर उस क्योंकि उस पर एक ओटीपी आता है, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करना होता है और उसके बाद ही आप लॉगिन कर सकते हैं, अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसलिए फ्रेंड्स अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो आप उसको रजिस्टर करवा लें, जिससे फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है वो आप आराम से फिल कर सके, क्योंकि दो से तीन दिन का समय कम से कम लग जाता है आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन करवाने में। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, इंस्ट्रक्शंस को आप आराम से पढ़ सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पर टेबल मिलेगी, टेबल ऑफ कंटेंट, जिसमें फ्रेंड्स आपको इस वैकेंसी की डिटेल्स किस किस पेज पर मिलेगी वो आपको जानकारी दी गई है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मिलेंगे जो आपके आरक्षण से रिलेटेड जानकारी है, जिसमें फ्रेंड्स अगर आप मध्य प्रदेश राज्य के निवासी हैं तो ही आपको यहाँ पर रिजर्वेशन मिलेगा। अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट हैं तो आपको जनरल में काउंट किया जाता है, आप जनरल से ही इस फॉर्म को फिल करेंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो वैकेंसी है वो फ्रेंड्स रेडियो और अदर देन रेडियो में आपकी यहाँ पर वैकेंसी देखने को आपको मिल जाएगी, जो कि आप पोस्ट वाइज यहाँ पर वैकेंसीज को चेक कर सकते हैं। तो ओवरऑल वैकेंसी यहाँ पर चार हज़ार आपके रहने वाली है।
इसके बाद फ्रेंड्स आरक्षक जीडी के पदों का जो वर्गीकरण है वो आपको यहाँ पर दिया गया है, जिसमें फ्रेंड डीईएफ और एसएफ में फ्रेंड्स जो वैकेंसीज का आपका डिवाइडेशन है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो रिजर्वेशन क्राइटेरिया है किस किस कैंडिडेट के लिए रहेगा, किस किस कैटेगरी के लिए रहेगा, वो आप इस सेक्शन में चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर इस पदों के लिए फ्रेंड्स उम्मीदवार को भारत का नागरिक होना जरूरी है। मध्य प्रदेश के स्थायी निवासी अगर आप नहीं हैं तो आप अनारक्षित या ओपन के अंतर्गत यहाँ पर अपना आवेदन प्रस्तुत करेंगे और आपको कोई भी आयु सीमा में छूट नहीं मिलेगी। इसका मतलब यह है कि एक अगस्त दो हज़ार बीस को आपका एज क्राइटेरिया काउंट होगा, अठारह से तैंतीस साल आपका एज क्राइटेरिया यहाँ पर रहेगा। अगर आप मध्य प्रदेश राज्य के स्थायी मूल निवासी हैं और अपना प्रमाण पत्र शो करते हैं तो फ्रेंड्स आपको आपको अपर एज में छूट मिल जाती है। इसके बाद पद का नाम यहाँ पर आपको दिया गया है जो कि है जीडी और रेडियो, जिसमें 19,500 से बासठ हज़ार रुपये आपकी सैलरी रहेगी। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो एक्स्ट्रा भत्ते हैं, जो भी सैलरी के अलावा जो आपको मिलता है वो आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा आपका जो भी एज क्राइटेरिया है ये एक अगस्त 2020 को ही काउंट होगा, आप इस डेट पर ही काउंट करेंगे और आपका जो एज क्राइटेरिया है वो आपका दिए गए आपके जो ऑप्शन है उनमें होना ज़रूरी रहेगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपकी जो न्यूनतम शारीरिक अर्हता है, फिजिकल स्टैंडर्ड है, इसमें पुरुष कैंडिडेट के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर आपका हाइट होना चाहिए, महिला के लिए 155 सेंटीमीटर। आरक्षक जीडी एससी एसटी के अलावा जो कैंडिडेट हैं, एसटी कैंडिडेट है, उनके लिए 160 सेंटीमीटर और 155 सेंटीमीटर महिला के लिए। अगर बात करें चेस्ट की तो 81 टू 86 आपका चेस्ट होना चाहिए फुलाने और फुला फुलाने के बाद। तो ये फ्रेंड्स जानकारी आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर जो अदर कैटेगरीज हैं जिनको रिजर्वेशन मिलता है हाइट में, उनको यहाँ पर कुछ छूट मिल जाएगी आपकी हाइट क्राइटेरिया में। इसके बाद है शैक्षणिक योग्यता, तो फ्रेंड्स जीडी के लिए टेन प्लस टू प्रणाली के अंतर्गत दसवीं क्लास पास आउट होना या फिर हायर सेकेंडरी या उसके समकक्ष पास होना आपका जरूरी रहेगा। अगर बात करें यहाँ पर एसटी कैंडिडेट के लिए तो फ्रेंड्स उनके लिए आठवीं क्लास पास आउट होना जरूरी है। अगर आरक्षक रेडियो के लिए आप अप्लाई करते हैं तो ten plus two pass out होना आपका जरूरी है। और साथ में फ्रेंड्स आपके पास एनसीवीटी या एससीवीटी का दो वर्षीय पाठ्यक्रम जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर आपके कंप्यूटर में या फिर आपके इंस्ट्रूमेंटेशन मैकेनिक में आपके पास जो ट्रेड्स आपको दी गई हैं इसमें आपके पास होना जरूरी है अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो। या फिर फ्रेंड्स यहाँ पर आपको दिया गया है थ्री वर्षीय डिप्लोमा, तीन साल का डिप्लोमा आपने रिलेवेंट ट्रेड या डिसिप्लिन में कर रखा है तो भी आप इसमें एलिजिबल हो जाते हैं। या फिर आपके पास फोर इयर्स की डिग्री है बीई बीटेक, तो भी आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं। तो आपको यहाँ पर अगर आप बीटेक होल्डर हैं, आप आईटीआई होल्डर हैं, आप डिप्लोमा होल्डर हैं, तो भी आप फ्रेंड्स इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये फ्रेंड्स आपका आरक्षक रेडियो के लिए रहेगा। आरक्षक जीडी के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर टेन प्लस टू में आपका जो टेंथ क्लास पास आउट है वो होना जरूरी है अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस कंडीशन में।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो भी आपकी आवेदन पत्र जमा कराने की लास्ट डेट है उस दिन तक आपके पास जो सारी योग्यताएं हैं वो आपके पास होनी चाहिए अगर आप इस वैकेंसी के लिए आवेदन करना चाहते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पर दी गई है आपके सिलेक्शन क्राइटेरिया, जिसमें फ्रेंड्स ऑनलाइन परीक्षा होगी समस्त पदों हेतु, जिसमें फ्रेंड्स आपका प्रथम प्रश्न पत्र रहेगा। अगर द्वितीय प्रश्न पत्र की बात करें जो कि आरक्षक रेडियो के लिए है तो फ्रेंड्स वो सेकंड प्रश्न पत्र भी देंगे। अगर आप सिर्फ यहाँ पर नॉर्मल फॉर्म को फिल कर रहे हैं विदाउट रेडियो तो आपको सिर्फ एक ही प्रश्न पत्र यहां पर फिल करना जरूरी रहेगा। यहां पर फ्रेंड्स आपको ड्यूरेशन दी गई है, दो दो घंटे का आपका पेपर होगा, अधिकतम हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स का आपका ये एग्जाम होने वाला है। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एग्जाम से रिलेटेड या फिर उसके प्रमाण पत्र से रिलेटेड जानकारी देखने को मिल जाती है। इसके बाद आपका जो यहाँ पर उम्मीदवारों का जो टेस्ट होगा उसमें देखिए आपकी जो दौड़ होगी वो फ्रेंड्स 800 मीटर की दौड़ आपको कंप्लीट करनी होगी। और यहाँ पर देखिए आरक्षक जीडी के लिए या फिर आरक्षक जीडी महिला या जो आपके होमगार्ड है उनके लिए, भूतपूर्व सैनिक के लिए या होमगार्ड सैनिक के लिए आपको टाइमिंग दी गई है। गोला फेंक में आपको यहाँ पर जो है तय दूरी तक आपको गोला फेंकना होगा, लंबी कूद आपको यहाँ पर करनी होगी। अगर रेडियो वाले की बात करें तो सेम आपको यहाँ पर भी टाइम का क्राइटेरिया दिया गया है और सेम आपका यहाँ पर प्रोसीजर आपका रहेगा। तो पीईटी पीएसटी आपका जो एग्जाम है वो सब आपका यहाँ पर होने वाला है। और जो ये नोटिफिकेशन है ये आप पढ़ सकते हैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर, साथ में इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी ये अपडेट हो चुकी है तो वहां पर जाकर भी आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और पूरी की पूरी नोटिफिकेशन आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहां पर जाइए, डिटेल्स को चेक कीजिए। आप एलिजिबल हैं तो इकतीस तारीख को इसका फॉर्म फिलअप का वीडियो भी अवेलेबल करा दिया जाएगा, वहां पर जाकर आप इसके जो है फॉर्म फिलअप की प्रोसेस भी चेक कर पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो में बताई है अगर वो आपको पसंद आई है तो फ्रेंड्स आप लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel and last thanks for watching.